नमस्कार दोस्तों, एक ही जगह पर आपको पूरे म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स की डिटेल्स जानकारी मिले तो आपने जहां जहां जिस जिस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और एक ही क्लिक पे आपको सब स्टेटमेंट मिल जाए तो कई बार हमें डिफिकल्टी होती है, अलग-अलग जगह से अलग-अलग दोस्तों से हमने म्यूचुअल फंड लिया हुआ होता है, क्या पोजीशन है पता नहीं होता, परिवार में अलग-अलग सदस्यों ने कहां पर इन्वेस्टमेंट किया हुआ है पता नहीं चलता। तो यह जानकारी एक ही जगह पर आपको एक क्लिक में मिले, उसके लिए आज इस वीडियो में हम डिटेल जानेंगे। बहुत शॉर्ट वीडियो है लेकिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजय गुरनानी और आप देख रहे हैं Wealth Plus. सबसे पहले हमें क्या करना है, गूगल को ओपन करना है। उस गूगल क्रोम में हमें लिखना है कैम्स। जैसे ही आप कैम्स लिखेंगे तो बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी। उसमें आपको गेट कंसोलिडेटेड अकाउंट स्टेटमेंट उसमें जाना है। गेट कंसोलिडेटेड अकाउंट स्टेटमेंट में जैसे ही आप जाएंगे तो आपको अलग-अलग ऑप्शंस आएंगे। कई बार आप इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, आपके पास स्टेटमेंट आती है वो अधूरी होती है, कुछ फंड्स दिखाती है कुछ फंड्स नहीं दिखाती। उसके पीछे का कारण है कोई फंड्स जो होते हैं कैम्स में होते हैं और जो कोई फंड्स होते हैं के फिनटेक में होते हैं। तो इन दोनों को मर्ज करके स्टेटमेंट हम जनरेट कर सकते हैं। जो आपने वेबसाइट ओपन की कैम्स की, उसमें लेफ्ट साइड में के एस कैम्स प्लस के फिनटेक मिलता है, इस ऑप्शन को क्लिक करना है। इस ऑप्शन को जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको पूछता है समरी चाहिए, भाई आपने जिस जिस फंड में इन्वेस्टमेंट किया है उसकी समरी, या तो डिटेल्ड ट्रांजैक्शंस चाहिए आज तक के, जो आपकी चॉइस हो उसको आपको टिक करना है। उसके बाद तारीख पूछता है कि आपको किस तारीख को चाहिए। अगर आज की तारीख का चाहिए तो आप आज की तारीख ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट आ जाएगी, या तो आप अपनी तारीख डाल सकते हैं जब आपको चाहिए। उसके साथ आता है क्या ऐसे फंड्स भी आपको लिखने हैं जिसमें आपका बैलेंस जीरो है या उसको नहीं लेना है, तो आप वैसे टिक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आता है आपका ईमेल। अब यह सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो ईमेल आपने इन्वेस्टमेंट्स के समय पर अलग-अलग फंड्स में आपने रजिस्टर करवाई हो वही ईमेल आप डालेंगे। मतलब जिस जिस फंड में आपने जो ईमेल दी हुई होगी वो ईमेल आप यहाँ डालेंगे तो ही स्टेटमेंट जनरेट होगा। उसके बाद पैन नंबर आता है, ये ऑप्शनल है, ये कहाँ पर काम में आता है। कई बार इन्वेस्टमेंट्स एक ही फैमिली मेंबर डील करता है तो इन्वेस्टमेंट्स की पूरी जानकारी उसी की मेल में आती है। परिवार में अगर पांच सदस्य हैं, पांच के म्यूचुअल फंड्स अकाउंट हैं, अलग-अलग जगह पर इन्वेस्टमेंट होता है, एक ही सदस्य को सभी के मेल्स आते हैं, वही देख रहा है।
तो यहाँ पर पान नंबर डालने का तात्पर्य ये है कि आपको अलग-अलग मेंबर्स की अलग-अलग इन्वेस्टमेंट्स चाहिए तो सबका PAN number one by one डालना होगा। अगर सबकी जानकारी एक ही जगह पर चाहिए तो आप पान नंबर नहीं डालेंगे तो आपके परिवार के जितने भी इन्वेस्टमेंट्स होंगे म्यूचुअल फंड में, वो कैम्प्स में होंगे या के फिनटेक में होंगे, एक साथ आ जाएंगे। यहाँ पर आपको ईमेल डालना है, पान नंबर मैंने बताया, अगर किसी एक ही सदस्य का स्टेटमेंट चाहिए तो उसका नंबर डालना है, नहीं तो नहीं डालना है। उसके बाद दो बार आपको पासवर्ड पूछेगा, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड। यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप वही पासवर्ड डालिए जो आप सरलता से याद कर पाए, क्योंकि जैसे ही यहाँ पर आप सबमिट करेंगे स्टेटमेंट आपके ईमेल पे आएगा और उस ईमेल में जो स्टेटमेंट आपके पास आया होगा पीडीएफ फॉर्मेट में, उसको ओपन करने के लिए आपको यही पासवर्ड लगेगा। इसीलिए यह पासवर्ड याद रखिएगा, सिंपल रखिएगा, ताकि उस इन्वेस्टमेंट्स की स्टेटमेंट को आप ओपन कर पाए। ईमेल डालने के बाद आपने पैन नंबर डाला, उसके बाद आपने पासवर्ड डाला, सेम पासवर्ड रिकन्फर्म किया। जैसे ही सबमिट क्लिक करेंगे, पाँच से सात मिनट के अंदर आपके ईमेल में पूरा का पूरा स्टेटमेंट आ जाएगा। उसको ओपन करना है, आपसे पासवर्ड पूछेगा, जो आपने यहाँ पर पासवर्ड डाला वो पासवर्ड डालना है और आपका पूरे का पूरा इन्वेस्टमेंट आपके हाथ में। सो दोस्तों, कैसा लगा यह वीडियो अवश्य बताइएगा, कमेंट अवश्य कीजिएगा। इस प्रकार के आपको जो भी वीडियोस चाहिए सुझाव अवश्य दे सकते हैं, आप एडवाइस दे सकते हैं। हम आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहेंगे जो आपकी इनकम, आपकी वेल्थ बढ़ाने में आपको हेल्प करे। आपने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।